देखिए, प्यार करता है ना तो हम इस पोजीशन पे बैठे हैं। दुनिया राजनीति करेगा तो रेंज रोवर क्या हमारे नसीब में साइकिल भी चलाने को ये नहीं होगा, ठीक ना। लेकिन उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं ना जो उसको विभाग में बांट देते हैं कि वो जाति। मैं पवन सिंह हूँ तो क्या पवन सिंह को सिर्फ सिंह लोग सुनते हैं, यादव नहीं सुनते हैं? फलाना यादव हैं तो क्या उनको सिर्फ यादव सुनते हैं, सिंह नहीं सुनते हैं? पंडित जी नहीं सुनते? ये प्यार करता है ना तो हम इस पोजीशन पे बैठे हैं। दुनिया राजनीति करेगा तो रेंज रोवर क्या हमारे नसीब में साइकिल भी चलाने को ये नहीं होगा, ठीक ना। लेकिन उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं ना जो उसको विभाग में बांट देते हैं कि वो जाति। मैं पवन सिंह हूँ तो क्या पवन सिंह को सिर्फ सिंह लोग सुनते हैं, यादव नहीं सुनते हैं? फलाना यादव हैं तो क्या उनको सिर्फ यादव सुनते हैं, सिंह नहीं सुनते हैं? पंडित जी नहीं सुनते हैं?
तो सुना आपने कितना धांसू इंटरव्यू दिया है पवन सिंह ने जातिवाद को लेकर। जी हाँ, इन दिनों भोजपुरी इंडस्ट्री में जातिवाद और अश्लीलता पर बहुत कुछ कहा जा रहा है और ऐसे में ही पवन सिंह का ये बयान जो आया है वो बहुत ही बड़ा बयान है। आपको ये बता दें, यहाँ पवन सिंह ने सीधे सीधे कहा है कि क्या मैं सिंह हूँ तो यादव या फिर पंडित जी मेरा गाना नहीं सुनते, या जो यादव हैं उनका गाना सिंह या पंडित जी नहीं सुनते, या पंडित जी का गाना सिंह और यादव नहीं सुनते। अपने इस इंटरव्यू में कई दमदार खुलासे किए हैं पवन सिंह ने। आपको ये भी बता दें कि पवन सिंह का ये इंटरव्यू बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। ये इंटरव्यू हालांकि दो महीने पुराना है, लेकिन पवन सिंह के इस इंटरव्यू में दम है। यहाँ पवन सिंह ये कह रहे हैं कि वो मोदी की सेना है। जी हाँ, ये मोदी की सेना है और मोदी जी जो कहेंगे वो ऐसा वो करेंगे। तो इसका मतलब है कि पवन सिंह इस बार यूपी के चुनाव में भी जमकर प्रचार प्रसार करने वाले हैं बीजेपी का। साथ ही साथ आपको बता दें, जातिवाद को लेकर इन दिनों भोजपुरी इंडस्ट्री में जो जंग छिड़ी हुई है, इसमें पवन सिंह का क्लियर कट कहना है कि ये कुछ लोगों द्वारा किया जा रहा है कार्य है, सबके अंदर ऐसी भावना नहीं, सभी इन चीज़ों को नहीं देखते। भोजपुरी को इन सब चीज़ों से परे रखा जाए क्योंकि भोजपुरी बड़ी ही छोटी है और वैसे भी यहाँ अनचाहे विवाद होते रहते हैं। तो आपका क्या कहना है पवन सिंह के इस इंटरव्यू के बारे में, जहां उन्होंने जातिवाद पर खुलकर बात की है और पहली बार बात की है। इससे पहले पवन सिंह ने कभी इस मुद्दे पर बात नहीं की। वैसे भी पवन सिंह बहुत कम इंटरव्यू लोगों को देते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कभी-कभी ही वो कुछ खोलकर इतना बोलते हैं और इस इंटरव्यू में उन्होंने कई खुलासे किए हैं जिसके बारे में हम आपको और भी वीडियोस के माध्यम में से बताते रहेंगे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।